हेलो दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि iPhone में Touch ID और Passcode कैसे सेट करते हैं। अगर आप अपना फ़ोन पब्लिक प्लेस पे यूज़ कर रहे हैं और कभी-कभी अपना फ़ोन डेस्क पे रख के और कोई काम करते हैं तो ये बहुत ज़रूरी है कि आप अपने iPhone में Touch ID और Passcode ज़रूर सेट कर ले। आप देख रहे हैं Techie Prashant, तो चलिए देखते हैं। Touch ID और Passcode सेट करने के लिए सबसे पहले आपको जाना है सेटिंग्स में। सेटिंग्स में से आपको ऑप्शन चूज़ करना है Touch ID and Passcode. तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि Touch ID and Passcode के लिए वेरियस ऑप्शन है आपके लिए। तो ये Touch ID और Passcode आप एक ध्यान रखिए, दोनों अलग चीज़ है। Touch ID क्या है कि आपके फिंगरप्रिंट के थ्रू अगर आपको iPhone अनलॉक करना है, ऐप स्टोर पे आपको कुछ पेमेंट करना है, तो आप Touch ID भी यूज़ कर सकते हैं। और Passcode जो है जनरली आपका जो iPhone है उसे अनलॉक करने के लिए आप सेट कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि आप अपने फ़ोन में Passcode कैसे ऑन कर सकते हैं। तो उसके लिए सिर्फ आपको क्या करना है कि यहाँ पे टर्न Passcode ऑन उसे क्लिक करना है और यहाँ पे एक Passcode आपको सेट करना है। तो Passcode जनरली हम सेट करते हैं तो यहाँ पे जो डिफ़ॉल्ट सेटिंग होते हैं वहाँ पे आपको छः डिजिट का Passcode सेट करना होता है न्यूमेरिकल। लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि आप न्यूमेरिकल Passcode ही सेट करें। यहाँ पे जब आप क्लिक करेंगे Passcode ऑप्शन तो यहाँ पे आपको अलग ऑप्शन है, आप अल्फ़ा न्यूमेरिक यानी ए बी सी डी कुछ ऐसा Passcode भी सेट कर सकते हैं। और दूसरा एक ऑप्शन है, अगर आप छः डिजिट का Passcode सेट नहीं करना चाहते तो आप फोर डिजिट का न्यूमेरिक कोड भी सेट कर सकते हैं। तो आप यहाँ से चॉइस कर लेंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पे ऑप्शन चेंज हो गया फोर डिजिट। तो यहाँ से आप ऑप्शन चेंज कर सकते हैं। जैसे अभी ये, ये है छः डिजिट, तो यहाँ पे छः डिजिट का इनपुट है। और एक और ऑप्शन भी है, अगर आप चार डिजिट छः डिजिट यूज़ नहीं कर, करना चाहते और आप अपने हिसाब से कुछ न्यूमेरिक Passcode रखना चाहते हैं तो यहाँ पे से आप ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं कस्टम न्यूमेरिक कोड। तो यहाँ पे क्या होगा कि आपकी जो टेक्स्ट फील्ड है वो कस्टम इनपुट के लिए रेडी हो जाएगी। तो आप यहाँ पे कोई भी न्यूमेरिक नंबर डाल सकते हैं। दूसरा एक ऑप्शन है कस्टम अल्फा न्यूमेरिक कोड। तो जब यहाँ पे आप टैप करेंगे तो आपको न्यूमेरिक कीबोर्ड के बदले रेगुलर अल्फा न्यूमेरिक कीबोर्ड मिल जाएगा। तो आप as a passcode alphabetic character कोई भी चूज़ कर सकते हैं। जनरली क्या होता है कि लोग न्यूमेरिक Passcode ही सेट करते हैं क्योंकि वो एंटर करने में आसान होता है। इसलिए मैं भी यहाँ पे आपको सिक्स डिजिट न्यूमेरिक कोड जो है वही बताने जा रहा हूँ। तो यहाँ पे आपको सिक्स डिजिट Passcode सेट करना है। मैं यहाँ पे Passcode सेट कर रहा हूँ एज ए सैम्पल। तो जैसे मैंने वो एंटर कर दिया तो यहाँ पे आपको पूछ रहा है कि are you sure you want to use this code, आपको पक्का ये कोड यूज़ करना ही है। तो यहाँ पे आप चूज़ करेंगे यूज़ कोड। अगर आपको कुछ डाउट है तो आप फिर से नया कोड एंटर कर सकते हैं। तो जैसे यूज़ कोड किया, कंफर्मेशन के लिए आपको Passcode फिर से डालना है, वही Passcode डालना है जो पहले आपने डाला था। तो ये आपका Passcode सेट हो गया, ठीक है। तो अब हम देखते हैं फ़ोन को लॉक करके, जैसे मैं यहाँ पे अनलॉक कर रहा हूँ तो जैसे मैंने अनलॉक करने की कोशिश की, आप देख रहे हैं कि यहाँ के पे मुझे Passcode पूछ रहा है, तो मुझे यहाँ पे Passcode एंटर करना होगा, तभी मैं अपना फ़ोन जो है उसे अनलॉक कर सकूँगा। अब दूसरा ऑप्शन है, आप अपने Passcode के साथ फ़ोन को अनलॉक करने के लिए फिंगरप्रिंट स्कैनर भी यूज़ कर सकते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले आपको अपनी फिंगरप्रिंट यहाँ पे ऐड करनी है। तो जैसे आप उसे ऐड फिंगरप्रिंट टैप करेंगे, यहाँ पे एक स्क्रीन आ जाएगी और आपको जो बता रहा है कि यहाँ पे use your finger to place your passcode और एप्पल आईडी, यानी आप अपनी फिंगरप्रिंट जो है वो Passcode के बदले और एप्पल पे पे आप, sorry not Apple Pay, Apple store पे कुछ आप परचेस करने जा रहे हैं तो एप्पल आईडी के बदले अपनी फिंगरप्रिंट भी यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे इंस्ट्रक्शन है कि आप अपनी फिंगर यहाँ पे रखिए फिंगरप्रिंट स्कैनर पे। आप ये ज़रूरी है कि आपके फ़ोन में फिंगरप्रिंट स्कैनर होना चाहिए। अगर आपके पास नॉर्मल iPhone है फाइव वगैरह जिसमें फिंगरप्रिंट स्कैनर नहीं है तो ये ऑप्शन नहीं होगा। तो यहाँ पे मैं अपनी फिंगर रख रहा हूँ। तो जैसे मैं अपनी फिंगर रखता हूँ तो वो मेरी जो फिंगर है वो मुझे अलग-अलग तरीके से रखनी है। तो वो मेरी फिंगर के अंदर जो भी ये है थ्रेड उसे रिकॉर्ड कर लेता है। और दूसरा है keep going capture edge of your finger, यानी आपकी जो फिंगर है उसकी जो धार है, अब आप आपको वो एज को स्कैन करवाना है। तो यहाँ पे कंटिन्यू प्रेस करते हैं। कंटिन्यू प्रेस करने पर आप देखेंगे कि मेरे फिंगर का जो मिडल पार्ट है वो तो यहाँ पे स्कैन हो गया, लेकिन जो धार का पार्ट है मुझे धीरे-धीरे उसको स्कैन करवाना है। तो आप देखेंगे कि यहाँ पे एक रेडी हो गया है और बाद में मैं कंटिन्यू कर सकता हूँ। तो जैसे कंटिन्यू कर लिया तो यहाँ पे आप देखेंगे एक फिंगर वन एक ऑप्शन आ जाता है, यानी एक फिंगर जो मैंने एंटर की वो रीड हो गई।
तो अगर मैं चाहूँ तो मैं दूसरी फिंगर भी यहाँ पे कर सकता हूँ, जैसे मैं थंब की इम्प्रेशन भी यहाँ पे रिकॉर्ड कर सकता हूँ। तो अब एक ऑप्शन है, जैसे आपने फिंगरप्रिंट ऐड की तो आप देखेंगे कि यहाँ पे iPhone अनलॉक ऑटोमेटिकली ऑन हो गया। जब आप ऑन रखते हैं तो क्या होगा कि आप अपना iPhone जो है उसे अनलॉक करने के लिए अपनी फिंगरप्रिंट भी यूज़ कर सकते हैं। तो देखते हैं अब उसे लॉक करके। अब जैसे यहाँ मैं देख रहा हूँ तो यहाँ पे Passcode तो है ही, आप Passcode के थ्रू भी अनलॉक कर सकते हैं, लेकिन मैं अपनी फिंगर के थ्रू भी फ़ोन अनलॉक कर सकता हूँ। आप देख रहे हैं कि फ़ोन अनलॉक हो रहा है फिंगरप्रिंट के थ्रू। और एक ज़रूरी चीज़ है कि आपको जब भी आप अपने फ़ोन में Passcode सेट करें तो एक बहुत इम्पोर्टेंट सेटिंग है, आपको देखना है। यहाँ पे एक सेटिंग है इरेज डेटा। तो आप ये ध्यान में रहे कि ये ऑप्शन बंद हो आपकी सेफ्टी के लिए, कि गलती से भी अगर किसी ने आपका फ़ोन ले लिया और 10 बार गलत Passcode डाल दिया तो ऑटोमेटिकली आपके फ़ोन के सारे डेटा डिलीट हो जाएंगे, वाइप हो जाएंगे। तो आपकी सेफ्टी के लिए ज़रूरी है कि इसे बंद रखता है। अगर जैसे आपने ऑन किया तो ये पूछेगा कंफर्मेशन के लिए, all data on this phone will be erase after, यानी पक्का आपको चालू करना ही है। अगर गलती से भी टेन अटेम्प्ट हो गए गलत Passcode के तो सारे डेटा डिलीट हो जाएंगे। तो मैं भी यहाँ पे इसे ऑफ ऑफ रख रहा हूँ। क्यों, कई बार किड्स के हाथ में फ़ोन आ जाता है और हमारे फ़ोन में Passcode होता है तो वो बार बार गलत Passcode एंटर कर दे तो फ़ोन के सारे डेटा वाइप हो जाएंगे। इसलिए सेफ्टी के लिए ज़रूरी है कि आप किसी बच्चे के हाथ में फ़ोन दे रहे हैं कभी या तो इसे ऑफ रखिए, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। तो ये कुछ आसान तरीका था Touch ID और Passcode को यूज़ करने के लिए।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो उसे लाइक कर दीजिए और अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब भी कर दीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद जो बेल का आइकॉन आता है उसे भी क्लिक कर दीजिए, तो जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूंगा आपको अपने ईमेल में तुरंत ही उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।